दोस्तों, आज के समय में अधिकतर लोग अनिंद्रा की समस्या से जूझ रहे हैं। अनिंद्रा यानी कि insomnia एक ऐसी समस्या है जिससे पीड़ित व्यक्ति को रात को अच्छे से नींद नहीं आती, रात करवट बदलते हुए कटती है। इन समस्याओं में रात को नींद बहुत देर से लगती है, लग जाने के बाद भी बार बार खुलती रहती है या फिर बीच रात में नींद पूरी तरह से खुल जाती है और दोबारा नींद नहीं आती। अगर ऐसा लगातार रहे तो शरीर में इसका बहुत बुरा असर पड़ता है। तो आज इस वीडियो में ayurveda में बताए गए एक घरेलू नुस्खे के बारे में जानेंगे जिसका प्रयोग आप इस गर्मी के मौसम में कर सकते हो। इसका प्रयोग करने से आपको नींद तो बहुत अच्छी आएगी आएगी, साथ में आपके पेट से संबंधित रोग है ना, वो भी दूर हो जाएंगे। कब्ज की समस्या हो या फिर अपचन की समस्या हो गई हो या फिर सीने में जलन हो, पेट में गर्मी बढ़ गई हो तो उसमें भी ये फायदा करेगा। अनिंद्रा के मेन कारणों की अगर हम बात करें तो स्ट्रेस, चिंता, एंजाइटी, डिप्रेशन हो सकता है। कुछ पर्सनल कारण भी हो सकते हैं जिसके बारे में सिर्फ पीड़ित व्यक्ति ही बता सकता है, जैसे कि कोई health प्रॉब्लम हो, आर्थिक परेशानी हो या फिर या फिर परिवार से जुड़ी हुई कोई समस्याओं के बारे में सोचना। ये कुछ आम कारण हैं जिसकी वजह से हमारा दिमाग रात को सोने के लिए सही तरह से तैयार नहीं हो पाता और नींद लगने में काफी ज्यादा समय भी लगता है। समय के साथ साथ इस स्वभाव में चिड़चिड़ापन और बेचैनी का एक कारण है नींद न आने का। उपाय तो हम जानेंगे ही, साथ में आपको कुछ टिप्स दूंगा जिसका आपको पालन करना है। तो सबसे पहले उपाय के बारे में जान लेते हैं। आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, इसमें क्या करना है, हमें सौंफ का इस्तेमाल करना है। हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक पैन लेंगे, इसे गैस पर चढ़ा देंगे और इसमें एक कप पानी डाल देंगे। सिर्फ आपको एक कप पानी का इस्तेमाल करना है और डाल देना है साथ में एक चम्मच सौंफ। यहाँ पर मैं मोटी सौंफ का इस्तेमाल कर रहा हूं, अगर घर पर बारीक सौंफ है, पतली वाली सौंफ है तो उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको गैस के फ्लेम को धीमी आंच में रखना है और धीमी आंच में ही इसे हौले हौले धीरे धीरे पकने देना है। जब पानी इसमें एक चौथाई कप की मात्रा में बच जाए तो आप गैस को ऑफ कर दीजिए। अब बचे हुए पानी को क्या करना है, एक कप में छान लेना है। इसके बाद आपको एक गिलास गर्म दूध लेना है। गिलास भर के दूध नहीं लीजिएगा, थोड़ा सा गिलास खाली रखिएगा क्योंकि इसमें हमें सौंफ वाला पानी ऐड करना है। मैंने यहाँ पर गिलास में दूध ले लिया है, इसमें हम डाल देंगे जो हमने सौंफ वाला पानी बनाया था ना, इस पानी को इसमें ऐड कर देंगे। और स्वाद के लिए आप इसमें चाहें तो मिश्री भी मिला सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी पी सकते हैं क्योंकि सौंफ में मिठास होती है जो दूध में मिठास देगी, आपको पीने में अच्छा लगेगा। अगर आप डायबिटिक हैं तो भी आप सौंफ वाले इस दूध को पी सकते हैं। हम्म, आपको इस दूध को रात को सोने से पहले पी जाना है। इसको पीने से आपको बहुत जल्दी नींद आ जाएगी, साथ ही आपकी बॉडी का सारा स्ट्रेस गायब हो जाएगा। सौंफ स्ट्रेस को दूर करता है, दिमाग को शांत करता है, साथ ही दूध में भी नींद लाने वाली प्रॉपर्टीज भरपूर होती है। तो अगर आपको अनिद्रा की प्रॉब्लम है तो आप एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। इसके अलावा कुछ बातों का ध्यान रखिएगा। अगर आप रात को सोने जा रहे हैं तो सोने से पहले हाथ और पैरों को अच्छे से धो लें। ठंडे पानी से धो लीजिएगा हाथ पैरों को। धोने के बाद पैरों को सुखा लीजिए, पोंछ लीजिएगा और थोड़ा सा सरसों का तेल लेकर पैरों के तलों की मालिश कर लीजिएगा। ज्यादा नहीं, आपको दो दो मिनट मालिश कर लेने हैं। अच्छे से मालिश करने के बाद दूध पी लेना है और दूध पीने के दस मिनट के बाद आपको सो जाना है।
आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, आपको नींद की दवाई खाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। एक बार जरूर आप ट्राई कीजिएगा और वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा जरूर इस वीडियो को लाइक करते जाइए। धन्यवाद।